तो आइए शुरू करते हैं बहुत ही अमेजिंग Summer Drink जो कि हमें बहुत ही एनर्जाइज़ करेगा। तो एक ग्राइंडिंग जार लिया है, अब उसमें मैंने आधा कप ठंडी दही ऐड की है। यहाँ पे मैंने चिल्ड दही का यूज़ किया है। जो घर में हम दही जमाते हैं ना, उसको मैंने फ्रिज में रख दिया था। तो आधा कप दही ली है, उसमें मैंने एक Banana रफली काट के ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर वन फोर टीस्पून, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे ये थोड़े से ड्राई फ्रूट, एक दो काजू हैं, बादाम, पिस्ता इसमें रफली काट के ऐड कर दिया है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप ठंडा दूध। तो यहाँ पे दही दूध आपको ठंडा ही ऐड करना है। ये जो उबाल के ठंडा कर लेते हैं ना, वही दूध मैंने लिया है। और दो टेबलस्पून यहाँ पे मैंने चीनी इसमें ऐड की है। मिठास आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अगर आपको मिठास और पसंद हो तो आप और चीनी का यूज़ करें। और इसको बंद करके हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, ब्लेंड कर लेंगे इसे। और ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी Banana लस्सी बन के रेडी है। ये गर्मियों में हमें बहुत ही एनर्जी प्रोवाइड करेगा, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। गर्मी में आपको अक्सर जब बाहर निकलते होंगे तो थकान होती होगी, तो उससे ये आपको बचाएगा, तरोताज़ा आपको करेगा। बहुत ही रिफ़्रेशिंग ड्रिंक है ये Banana लस्सी। अब बहुत ही ईज़िली आपने देखा ना कैसे ये झटपट बन के रेडी हो जाती है। तो हम अपनी अब सेकंड रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे भी मैंने एक ग्राइंडिंग जार लिया है। अब उसमें आधा कप ठंडी दही, घर की ये है चिल्ड दही, जैसा कि मैंने कहा जो दही हम लोग घर में जमाते हैं ना, उसको मैंने फ्रिज में रख दिया था। एक सेब लिया था, उसका मैंने यहाँ पे छिलका उतार के यूज़ किया है। आप चाहें तो इसे छिलके के साथ यूज़ कर सकते हैं एप्पल को। वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर ऐड किया है और थोड़े से ड्राई फ्रूट, एक दो काजू बादाम पिस्ते को रफली काट के ऐड किया है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून चीनी। जैसा कि मैंने कहा अगर आपको मिठास ज़्यादा पसंद हो तो, तो आप और चीनी यूज़ कर सकते हैं। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप ठंडा दूध। अब इसे हमें अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, एक बार ग्राइंड कर लें अच्छे से कि अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो हम इसे भी अब ठंडा ठंडा ही सर्व करेंगे। तो अब इसे लास्ट में हम गार्निश कर देंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट्स के साथ। तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी एप्पल लस्सी बन के तैयार है। सेब से आप बहुत ही टेस्टी लस्सी बना सकते हैं। तो दो तरह की लस्सी आज मैंने आपको बताई है, एक एप्पल लस्सी और एक Banana लस्सी। ये दोनों ही गर्मियों में आपको बहुत ही ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करेगी। बहुत ही रिफ़्रेशिंग ड्रिंक है, ठंडी ठंडी। आप फटाफट इसे पिएँ, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी ये रेसिपी।